आप देख रहे हैं Global India TV. शराब फैक्ट्री के कारण भूमिगत जल बना विष, जमीन उगल रही जहर। संविधान में दिए प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार को कुचलने का एक मामला सामने आया। संविधान हमें जीने का अधिकार देता है तो एक फैक्ट्री मरने का दे रही है अभिशाप। मामला मध्य प्रदेश के धार जिले की बदनावर तहसील के बोराली से दो किलोमीटर दूर पूर्व स्थित ग्राम कठोड़िया बड़ा का है, जिसमें तकरीबन एक हजार रहवासी निवास करते हैं, जो आज रसायन युक्त जहरीले पानी का सेवन जैसी विकट समस्या से जूझ रहे हैं। इस गांव का पानी हूबहू शराब और पेट्रोल के रंग सा हो गया, जिसमें केमिकल की महक आती है। ये पानी इतना दूषित एवं प्रभावी हो गया कि न पीने के काम आता है, न नहाने लायक है। ग्रामीणों का कहना है कि इससे महिला, पुरुषों और बच्चों को चर्म और अन्य गंभीर बीमारी हो रही है।
नुकसान में हमारे खेत में नुकसान हो रही हो। बरो सब वो सब का हमार हमारा पानी को नहीं है सोचरी सोचरी नुकसान हो रही हो घर में नुकसान हो रही हो डांडा मरी रिया डोरी मरी रिया पानी हमारे पानी में नहीं नहीं गौ माता पानी पिए नहीं बकरा पानी पिए नहीं कुत्ता पिए नहीं कहीं पानी पिए। नदी में देखो खाम देखो बस।
ने लाल पानी वही रहो सब छोरा छोरी ने आदमी ने सबने दरा दवाई रही है सब हड़ी गया है। और ये डेंगू बुखार आई रहो है मच्छर बहुत पड़ी रहा है अन्य बीमारी बहुत आई रही है। तो ये दो गायें भी मर गई है दो भैंस भी मर गई गाँव में दो तीन ने हमारी अतरी हाथा जोड़ी है हमारा अतरी सुविधा कर दो।
बस।
पानी दूषित होने का एकमात्र कारण बोराली स्थित ओएसिस डिस्टिलरीज लिमिटेड बोराली शराब फैक्ट्री है, जिसके द्वारा रसायन युक्त जहरीला पानी बड़े-बड़े तालाब बनाकर एवं बोरवेल के माध्यम से भूमिगत किया जा रहा है। जब उसके निचले बसे गांव जैसे बुगडावड्डा खेड़ी और कठोड़िया बड़ा की जल व्यवस्था को छिन्न भिन्न कर किसानों की फसल और लोगों के अमूल्य जीवन और अन्य जीव जंतु के लिए खतरा बन गया।
ये फैक्ट्री वाला छोड़ दिया सब पानी, तालाब रहे वहाँ पे और वहाँ से रिसाव हो रहा सब नल को पूरे गांव में सभी ऐसा पानी गंदा है। कैसे कैसे पिया, सब मरना ही ऐसा पानी पियेंगे तो। नाला भी ऐसा ही जा रहा सर। ये तो बिल्कुल गंदा सा, जैसे वो उकड़े डालते हैं ना वो पानी रहता है, ऐसा पानी ऐसा कैसे पिए, मरना ही ऐसे पियेंगे तो। हमारे मांग फैक्ट्री बंद हो सर तो पानी बंद हो जाएगा ऑटोमेटिक।
फैक्ट्री के प्रदूषित पानी ने रहवासियों की नाक में दम कर रखा है, जिससे 90% नलकूप प्रभावित होकर लाल जहर उगल रहे हैं, जिसके उपयोग से फफूंद जनित रोग एवं पथरी की समस्या आमजन को प्रभावित कर रही है। बच्चे बीमार पड़ रहे हैं और पशुधन अपचन से मर रहे हैं, जिससे पशुधन का नुकसान किसान परिवारों को उठाना पड़ रहा है। ग्रामीणों की मांग पर विगत वर्षों के चलते हुई कार्रवाई आज भी ज्यों की त्यों है और एक बड़ी विपदा बनकर रहवासियों को सता रही है।
ये तो कोई भी छोटे मोटे अधिकारी आते हैं, बिक जाते हैं, कुछ भी नहीं होता। बहुत सारे आते हैं।
इसको लेकर पहले कोई शिकायत?
अरे बहुत करी, बहुत करी सर, कोई भी नहीं सर, कुछ भी नहीं हुआ, कुछ भी निराकरण, कुछ भी नहीं।
निराकरण के निराकरण के नाम पे
वहाँ जाते हैं फैक्ट्री में, थोड़ी बहुत गड्डी लेके चले जाते हैं, नहीं तो आते हैं तो उसका ये करना चाहिए बंद सर के।
आपका नाम?
निर्भय सिंह तंवर, कठोड़िया बड़ा।
निवासी?
चूँकि मामला औद्योगिक नीति और निवेश प्रोत्साहन मंत्री Rajvardhan_Singh Dattigaon के विधानसभा क्षेत्र से जुड़ा है, इसलिए ग्रामीणों को आशा है शीघ्र ही शासन प्रशासन का इस ओर ध्यान जाएगा और ग्रामीणों को त्वरित न्याय मिलेगा। ग्रामवासी अब एकजुट होकर हमारे चैनल के माध्यम से इस पीड़ा को जनप्रतिनिधि तक पहुंचाने के लिए एकत्रित हुए और ग्रामीण चाहते हैं इस प्राकृतिक दोहन को रोक उन्हें साफ, स्वच्छ एवं सुगम जीवन मिले, जिससे उनका नित्य नैमित्तिक जीवन सुचारू रूप से चल सके। तो आइए देखते हैं बोरवेल से कैसे निकल रहा है पानी और क्या कहती है जनता।
अरे ऐसा चाहिए हमारे कि पानी ऐसा चाहिए हमारे, बढ़िया पानी चाहिए, मीठा पानी चाहिए हमारे। ने हमारा पानी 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 ये वंडा पानी जेला में वंडा नेवा पानी पी, चाय पी रहे हमें जिना बाद हमें चाय दाल रांधा दिया रांधा दाल बारह महीना छः महीना एक दाल दाल रांधता है हमारे।
मीठो पानी और नेवा पानी जल जल पूरा करी।
क्यों पानी है कौन कहीं दाल दाल रांधा में।
ये सब बहुत सारी परेशानी का सामना करना पड़ा, जैसे कि बीमारियाँ बहुत सारी हो रही है, जैसे कि अभी डेंगू चल रहा है। डेंगू जैसे कि फैक्ट्री का जो पानी आ रहा है, ख़राब पानी आ रहा है, वो ख़राब पानी से बोरवेल में आ रहा है। अब जैसे जो भी नालियाँ में हो रहा है, ख़राब पानी आ रहा है, जैसे कि फैक्ट्री का पानी जो आ रहा है, उससे जो मच्छर उत्पन्न हो रहा है, अभी जो डेंगू बीमारी आ रही है उससे हो रही है सर। अ, बुखार जो आ रहा है सर, इससे ख़राब पानी पीने से आ रहा है। बहुत सारे लोगों ने तो सर खेत से पानी ले आए, जो छोटे मोटे जो लोग हैं वो तो सर ऐसे यही पानी पी रहे हैं ना। अभी बहुत सारे क्या इस पानी को पीने से जानवर भी मर रहे हैं। और जो भी है हमारी समस्या का हल किया जाए और या तो फिर साफ़ पानी की व्यवस्था की जाए या फैक्ट्री बंद की जाए।
आपका नाम?
जी, मेरा नाम पंकज बैरागी है सर।
नमस्कार, Global India TV में आपका स्वागत है। मैं बंटी सिंह चौहान। एक तरफ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वच्छता अभियान की बात करते हैं, उसी के विपरीत बदनावर तहसील के ग्राम कठोड़िया बड़ा में आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ग्रामीण परेशान हैं। एक शराब फैक्ट्री के कारण अनेक बीमारी उत्पन्न हो रही है और ग्रामीण उससे ग्रसित होकर परेशान है। एक नहीं अनेक बीमारी यहाँ पर ग्रामीणों को हो रही है। साथ ही और क्या-क्या हुआ है पूरी जानकारी हमारे साथ मौजूद है यहाँ एक युवा जो कि बताएँगे कि इस फैक्ट्री के कारण क्या समस्या और क्या परेशानी आती है।
जी नमस्कार, अ, मेरा नाम धर्मपाल सिंह पंवार है और मैं यहीं कठोड़िया बड़ा का मूल निवासी हूँ। अ, विगत, अ, चार वर्षों से मैं गांव में हूँ। अ, समस्या आज से चार साल पहले की समझें तो इतनी थी कि कई जगह कुछ बोरवेल्स में पानी आ रहा था, लेकिन, अ, साल दर साल इन समस्याओं का ना समाधान होते हुए प्रशासनिक चुप्पी के कारण आज ये परिस्थिति है, आज ये विकट समस्या उत्पन्न हो गई है कि हमारे गांव के हर एक सदस्य को कोई ना कोई चर्म रोग या कोई ना कोई किडनी स्टोन का इशू, उसके साथ में फंगल इन्फेक्शंस का इशू, और हर घर में हर बोरवेल में जो है पानी आ रहा है जो कि पूरा टॉक्सिकेटेड है, या कह सकते हैं उसमें केमिकल युक्त है। देखिए एक चीज़ है कि नेचुरल रिसोर्सेज जब तक ठीक रहेंगे जब तक हम भी आसपास ठीक रहेंगे। अभी क्या चीज़ हो रही है कि जब वो ग्राउंड वाटर को रिचार्ज कर रहे हैं केमिकल्स के साथ में, तो वही कहीं ना कहीं हमारी बॉडी में भी आएगा और हम लोग उसको पचा तो पाएंगे नहीं, तो वही हम लोगों के यहाँ कई समस्या है। देखिए कई चीज़ें होती है ऐसी कि उसका इलाज नहीं होता है। आज गांव में आप कोई हमको पानी ला के दे देगा बोराली से, दारू की फैक्ट्री से कि भैया आपको हम पानी दे देते हैं, लेकिन वो कब तक चलेगी प्रक्रिया, वो कोई उसका मूल उद्देश्य नहीं है। So I am telling you that now villagers are not uneducated, the time has been change, we all are here, we are educated, and at the time when the villagers and our elders are not educated, but now time change. I'm request to the Honorable uh, uh, Industrial Minister, Mr. Rajvardhan_Singh Dattigaon, um, they think about our grievances and maybe the issue has been resolved as soon as possible. Thank you so much.